Hello friends, I am Prashant Singh and you are watching Zee Business. Welcome to another episode of Paisa Wasool. आज का ये एपिसोड उन लोगों के लिए बेहद खास है जिनका Home Loan चल रहा है और उसे जल्द से जल्द पे ऑफ करने का प्लान बना रहे हैं। क्या आप जानते हैं कि जो घर आप पचास लाख रुपए में खरीदते हैं या जिसके लिए पचास लाख रुपए का Loan लेते हैं, वो घर एक्चुअली आपको कॉस्ट करता है करीबन एक करोड़ रुपए का। यस, बताते हैं आपको कैसे। क्योंकि पचास लाख रुपए का जब आप Loan लेते हैं और करीबन सात परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट मान ले और टेन्योर मान के चलें बीस साल, तो करीबन आपको तैंतालीस लाख का एडिशनल इंटरेस्ट देना पड़ता है। अब ज़रा सोचिए, अपनी गाढ़ी कमाई, अपनी मेहनत की कमाई के लाखों रुपए आप इंटरेस्ट में गंवा देते हैं। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि आप Home Loan लेते हैं, कोई प्लानिंग नहीं करते और उसे जल्द पे ऑफ करने के एक्चुअली ऑप्शंस भी बहुत कम लोग जानते हैं। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, आपके इंटरेस्ट के लाखों रुपए बचेंगे, Home Loan जल्द से जल्द पे ऑफ हो जाएगा और मेंटल पीस भी अचीव होगी। क्योंकि Paisa Wasool के आज के एपिसोड में हम आपको कुछ ऐसी टिप्स और ट्रिक्स बताएंगे जिससे आपका Home Loan बहुत जल्द खत्म हो जाएगा। Home Loan जल्द से जल्द खत्म करने के लिए बेसिकली हमारे पास दो ऑप्शंस होते हैं। एक, हम EMI इंक्रीज कर सकते हैं और दूसरा, थोड़ा थोड़ा पार्ट पेमेंट करते जाएं। अब अगर हम पहले ऑप्शन की बात करें यानी कि EMI इंक्रीज करने की, तो इससे हमारे दो फायदे होते हैं। हमें इनकम टैक्स में बेनिफिट भी मिलता है क्योंकि जो भी पैसा हम EMI बढ़ाने में देते हैं वो दो कंपोनेंट में डिवाइड हो जाएगा। एक प्रिंसिपल में जाएगा जिसका बेनिफिट आपको सेक्शन एट्टी सी में मिलेगा इनकम टैक्स के तहत, और दूसरा भाग जो है वो आपका जाएगा सेक्शन ट्वेंटी फोर बी में जो कि इंटरेस्ट का सेक्शन होगा। साथ ही EMI इंक्रीज करने से फायदा ये होता है कि आपका टेन्योर काफ़ी हद तक कम हो जाता है और EMI जो आप मंथली बेसिस पे अपनी बनाते हैं उससे आपकी एक बजटिंग होती है प्रॉपर और माइंड मेकअप रहता है कि हाँ मेरा हर महीने इतना पैसा कटना है। अब अगर EMI आपको बढ़ानी है तो आप ये कर सकते हैं कि हर साल करीबन टेन परसेंट अपनी EMI अपने बजट के हिसाब से इंक्रीज कर सकते हैं। इसका फायदा आपको कुछ सालों में इंटरेस्ट के तौर पे जो पैसा बचेगा उसमें साफ दिखाई देने लगेगा। तो ये थी पहले ऑप्शन की बात यानी कि EMI इंक्रीज करने की बात। अब बात करते हैं दूसरे ऑप्शन की जिसको हम लोग बोलते हैं थोड़ा थोड़ा पार्ट पेमेंट करना। पार्ट पेमेंट करने का सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि जो भी पैसा आप कंट्रीब्यूट करेंगे वो डायरेक्टली आपके प्रिंसिपल आउटस्टैंडिंग में से माइनस हो जाएगा, यानी कि इंटरेस्ट भी कम लगेगा। क्योंकि जो कंपनीज होती हैं, जो बैंक्स होते हैं, वो आपको जो इंटरेस्ट लगाते हैं आपके अमाउंट पर वो हमेशा लगाते हैं प्रिंसिपल आउटस्टैंडिंग पे, यानी कि आपको काफ़ी बेनिफिट होगा इंटरेस्ट बचाने के लिए। अब हमारा सुझाव आपको ये है कि आप अपना Home Loan जल्द से जल्द पे ऑफ करने के लिए ऑप्शन वन और ऑप्शन टू का कॉम्बिनेशन आजमाएं, यानी कि हर साल कुछ परसेंट आप अपनी EMI टॉपअप कर दें E M I भी इंक्रीज करते जाएं। साथ ही जब भी एक मुश्त आपके पास पैसा आए, लमसम अमाउंट कुछ आए, तो आप उसको पार्ट पेमेंट में भी करते जाएं। इससे आपको डबल बेनिफिट होगा और इस डबल डोज से आपके इंटरेस्ट का एक बड़ा अमाउंट बच जाएगा। तो इस तरह से आपका Home Loan काफ़ी जल्द खत्म हो जाएगा, इंटरेस्ट भी कम जाएगा और मेंटल पीस अचीव होगी। तो ये थी Home Loan से पैसा वसूल करने की बात। अगले एपिसोड में मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ और आपको बताएंगे कि पैसा वसूल कैसे करना है। Till then, good bye, take care and keep वसूलिंग पैसा, क्योंकि पैसा लगाया है तो वसूलना तो बनता है।